Hey guys welcome back to my channel. तो यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अच्छा फेस क्या peel off face mask share करने वाली हूँ मास्क। उसके लिए सबसे पहले क्योंकि पील ऑफ करना है, हम अपने जो एक्स्ट्रा हेयर होंगे उनको रिमूव कर लेंगे, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो फिर वो बहुत पेनफुल हो जाएगा और वो ढंग से पील नहीं हो पाएगा। इनफैक्ट हो ही नहीं पाएगा क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाता है। जिनके फेस पे ज़्यादा हेयर होते हैं और मेरे फेस पे काफ़ी हेयर है तो मैं इनको ऊपर ऊपर से रिमूव कर लूँगी जो मेन होंगे। और उसके बाद फिर हम ये फेस मास्क बनाना शुरू करेंगे। एक्चुअली पील मास्क बहुत सारे होते हैं जो बाहर बाज़ार में अवेलेबल रहते हैं, बट मैंने वो चारकोल वाला भी यूज़ किया, गोल्ड वाला भी यूज़ किया, काफ़ी फेस मास्क जो पील थे वो यूज़ किए हैं, लेकिन मुझे इतना अच्छा रिज़ल्ट किसी का नहीं मिला जितना मुझे इस फेस मास्क का मिला है। और फेशियल हेयर तो वैसे भी आप लोगों अगर किसी के फेस पे हैं तो वो बहुत भद्दे दिखते हैं, हमें फिफ्टीन डेज़ में वैसे भी रिमूव कर लेने चाहिए, जो कि मैं करती रहती हूँ। और यहाँ पे मैंने एक मेकअप लुक निकाला था, उस उसकी वजह से ये लेंसेज लगे हुए हैं और एक सिंपल लिप बाम लगा हुआ है। तो अभी अच्छे से निकल गया और मैं यही दिखा रही थी कि फेस पे कोई मेकअप नहीं है, सिर्फ लेंसेज है। तो मैं यहाँ से फ्रिज से वेट वाइप्स निकाल रही थी और अब मैं इससे अपने फेस को क्लीन कर लूँगी, क्योंकि मैंने मॉइस्चराइज़र और सनस्क्रीन तो लगाया हुआ है ना, तो मैं उसको निकाल लूँगी अच्छे से। और ये देखिए मेकअप कुछ भी नहीं है, कोई मेकअप नहीं है। इनफैक्ट कोई ये, ये कोई सोचे B B C C cream, nothing, सिर्फ मॉइस्चराइज़र है। वो भी मैंने सुबह मुंह धुला था उसके बाद लगाया था, वो भी एब्जॉर्ब तो हो गया होगा अब तक, क्योंकि ये तीन साढ़े तीन बजे का टाइम है। तो इस तरह से आपको निकाल लेने हैं और उसके बाद चलो अब हम अपना मास्क तैयार करते हैं। तो आप किसी भी बेकरी शॉप या आप किसी भी जनरल स्टोर पे जाके आप लोगों को लेना है जिलेटिन पाउडर, और इसके लिए आपको थोड़ा सा दूध लेना है, गरम वार्म मिल्क मिल्क ही लेना है, क्योंकि ठंडे में तो ये घुलेगा नहीं, तो आपको वार्म मिल्क लेना है, या आपके पास माइक्रोवेव हो तो आप उसमें भी रख के इसको हीटअप कर सकते हैं। बट मैंने अब यहाँ पे आपको लेना है जिलेटिन पाउडर, ये आप हाफ स्पून ही लें, क्योंकि जो फेस मास्क होता है पील वाला वो थोड़ा सा थिन ही लगाना होता है, जल्दी सूख जाए। जो मोटा होता है उसे सूखने में बहुत ही टाइम लगता है। तो अब हम इसमें डालेंगे कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी इतना अच्छा इफेक्ट देती है ना फेस पे, आपको इसके दो एप्लीकेशन से ही अपना फेस इतना अच्छा लगने लगेगा ना, आप ट्राई करके देखना। जो आपके ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, बहुत ही बारीक वाले फेस फेशियल हेयर हैं, सब रिमूव हो जाएंगे। जो फेस की डेड सेल है बिल्कुल निकल जाएगी। और जब आप अपने फेस को टच करेंगे ना, बिल्कुल बटरी सॉफ्ट आपका फेस लगेगा। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना इसको। जो हमारी डेड, क्योंकि हमें हमारे फेस में जो इनर प्रॉब्लम्स भी हैं, जैसे पिगमेंटेशन होती है वो इनर होती है, तो उसको हटाने के लिए अभी पहले हमें फेस के ऊपर की डेड सेल तो हटानी पड़ेगी ना, वो इंटरनल है। इंटरनल के लिए हम और कुछ भी यूज़ करते हैं, पर एक्सटर्नल भी तो सफाई होनी ज़रूरी है ना, कोई डर्ट वर्ट ना रहे फेस पे। तो इस तरह से आपको ये मैश अच्छे से करना है, जो बिल्कुल ये घुल जाए जिलेटिन पाउडर।
और अब मैं इसमें यहाँ, क्योंकि ये थिक हो गया था, थोड़ा सा मिल्क और मिला लूँगी और अब हम इसको अच्छे से मतलब अच्छे से शेक कर लेंगे जिससे ये बिल्कुल ही एक थिन कंसिस्टेंसी में आ जाए और देन हम इसको अब अपने फेस पे अप्लाई करना शुरू करेंगे। अब आप अगर ब्रश की हेल्प से लगाना चाहते हैं, क्योंकि पील ऑफ है, थोड़ा ब्रश से इजी हो जाता है, पर मेरे पास यहाँ कोई ब्रश नहीं था क्योंकि मैं यूज़ नहीं करती ब्रश वगैरह फेस के लिए, तो आप सिंपली अपने हाथ की हेल्प से इसको लगा सकते हैं। क्योंकि जब हम हाथ से लगाते हैं ना तो जो उंगलियों की गर्माहट है ना वो किसी भी चीज़ में जाती है और फेस को ना एक अलग सा ब्लड सर्कुलेशन होता है फेस पे। तो इस टाइप से हम इसको पूरे फेस पे लगा लेंगे। मेक श्योर आईब्रो के पास ना लगाएँ और ऊपर के जो हेयर होते हैं वहाँ पे ना लगाएँ, क्योंकि वहाँ पे लगा और जब हम पील करेंगे तो बहुत पेनफुल होगा और आईब्रो पे तो वैसे ही आईब्रो ही चली जाएगी। तो उस हिसाब का ध्यान रखें और जहाँ आपके हेयर ग्रोथ नहीं है वहाँ पे लगाएँ, ऊपर मतलब आईब्रो और उस पे बालों से हटके। अब आप इसको निकालना शुरू करें और यहाँ पे ये कैमरे ने फोकस नहीं किया, नहीं तो मैं आपको दिखाती वाइट हेड्स, एक एक वाइट हेड्स इससे निकल गया जो एक एक था फेस पे। It's little bit painful but worth it, क्योंकि जब हम इसको निकालेंगे और उसके बाद जो हमारा फेस होगा ना वो इतना स्मूथ लगेगा और इतना अच्छा लगेगा ना, और ये बड़ा सेटिस्फाइंग भी होता है जब हम इसको करते हैं। बहुत बिल्कुल सब निकल जाता है, जो छोटे छोटे हेयर रह गए थे ना वो भी निकल गए, जो नाक के पास हेयर थे, क्योंकि नाक पे तो रेजर नहीं चला सकते ना, नाक पे भी कई बार छोटे छोटे हेयर्स होते हैं और उनमें वाइट हेड्स होते हैं जो कि निकालना बहुत पेनफुल होता है स्कूप की हेल्प से, तो ये ईजिली इससे निकल जाते हैं। और फेस बिल्कुल क्लीन, कोई डेड सेल नहीं, कोई कुछ नहीं, इतना अच्छा फेस हो जाता है ना कि बस पूछो मत आप। और ध्यान रहे जब आप इसको निकालें तो इसको अपवर्ड डायरेक्शन में निकालें, क्योंकि जो हमारे हेयर ग्रोथ है उसकी अपोजिट डायरेक्शन में निकालेंगे तो जो हमारे बहुत ही थिन हेयर है वो ईजिली से निकल जाएँगे। और ये सच में अमेजिंग था, मैं बहुत ही अमेजिंग था। मैंने इतने पील मास्क यूज़ किए हैं but it's a amazing face mask यार। आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करना और बहुत इजीली अवेलेबल हो जाता है ये। आप अगर इसको गोल्ड में, गोल्ड पील ऑफ बनाना चाहते हैं तो अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे गोल्ड डस्ट मिलता है, आप उसको मंगा के वो इसमें मिक्स करके वो गोल्ड वाला मंगा बना सकते हैं। बट ये ऐसे भी बहुत ही अच्छा वर्क करता है, बहुत ही अच्छा। जो बाज़ार का गोल्ड होता है उसमें पार्टिकल्स आते हैं तो फ़ायदा क्या है उन पार्टिकल्स का फेस पे रहने से, तो आप ऐसे ही इसको यूज़ करें और इसका रिज़ल्ट देखें। अमेजिंग रिज़ल्ट है गाइस, इसका अमेजिंग रिज़ल्ट। आप एक बार इसको ट्राई ज़रूर करें, आपका फेस ना इतना सुंदर हो जाएगा कि पूछो मत। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like, share and subscribe to my channel. Till then bye bye. ये सूख जाए ना तभी निकाले, अगर थोड़ा भी गीला हो तो ना निकाले, क्योंकि फिर ये ढंग से पील ऑफ नहीं होगा और निकलेगा नहीं और बहुत मैस हो जाएगा, आपको हटाना मुश्किल हो जाएगा फेस से। और ये जल्दी सूख जाता है, कभी-कभी ट्वेंटी मिनट्स वो देखते हैं, कभी-कभी हवा चलती रहती।